देखो दो मूवीज हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। एक है along with the god the two worlds करके जो 2017 में आई थी और इसको काफी ज्यादा अवार्ड्स मिले थे। फिर इसके बाद इसका सीक्वल आता है along with the gods the last 49 days करके जो 2018 में आती है। खैर इन दोनों मूवीज को अलग अलग ना समझ के समझ लो एक ही मूवीज है, मतलब एक ही मूवी है और इस पूरी मूवी को काट कर अलग अलग ईयर में मतलब रिलीज किया गया है, क्योंकि अगर आपने फर्स्ट मूवी नहीं देखी तो सेकंड वाली आप लोगों को बिल्कुल भी समझ नहीं आने वाली है। तो थोड़ा बहुत स्टोरी के बारे में बात कर लेते हैं, फर्स्ट मूवी से स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट मूवी में एक व्यक्ति होता है किम, काफी अजीबोगरीब नाम है, टंग ट्विस्टेड कह सकते हैं। आ, मैंने इजी वाला चुना है, कहीं सोचोगे तो किम तो बहुत आसान है, मैंने इजी वाला चुना है। तो किम की मौत हो जाती है। अब जब ये मौत होती है तो इसकी आत्मा को लेने के लिए तीन गार्डियंस आते हैं। अब ये जिस आत्मा मतलब इस आत्मा को लेके जाते हैं जिस वर्ल्ड में, वो भगवानों का एक वर्ल्ड होता है जहां पर ये डिसाइड किया जाता है कि भाई ये इस इंसान ने अपनी लाइफ में क्या क्या किए हैं, कि अच्छा काम किया है बुरा काम किया, तो उसके बिहाव पे इनको सजा दी जाती है। अगर उसने अपनी लाइफ में अच्छा काम किया है तो उसको पुनर्जन्म दिया जाता है। तो तीन गार्डियंस उसको ये मतलब कि इसका कोर्ट में, इसका मतलब जो भगवान के कोर्ट होते हैं जहां पर भगवान बैठते हैं, जो आलस का परीक्षण करते हैं कि भाई तूने अपनी लाइफ में कितना आलस दिखाया। एक एक जो गॉड है वो ये चेक करते हैं कि तूने अपनी लाइफ में किसको धोखाधड़ी दी। तो ये तीन गार्डियंस का ये काम होता है कि भाई इस इंसान को बचाना कि ये इसने अपनी लाइफ में बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं, इसने कभी आलस नहीं अपनाया, लोगों की सेवा ही की है। तो इस करके इन तीनों गार्डियंस का यही काम है कि इसकी आत्मा को दोबारा से पुनर्जीवित यानी पुनर्जन्म दोबारा दिलवा देना। तो ये वाला प्रोसेस इसके अंदर दिखाया जाता है और अलग अलग स्टेज से दिखाया जाता है कि भाई हाँ बहुत ज्यादा इमोशनल भी होते हैं और उनकी सजा बहुत बढ़िया तरीके से दिखाई गई है कि भाई अगर आलस है तो उस आलस के प्रति तुम्हें कैसी सजा मिलेगी, तो वो देखने में बहुत मजा भी आता है, जैसा फर्स्ट मूवी में देखने को मिलता है। खैर ये फर्स्ट मूवी का हिस्सा हो गया। इससे ज्यादा जानना है तो मैंने एक अलग वीडियो बना रखी है जो मैंने इस मूवी का रिव्यू किया था, तो वहां कर वहां पर जाकर आप देख सकते हैं, कुछ थोड़े बहुत व्यूज बढ़ जाएंगे। अब सेकंड मूवी की बात करते हैं। देखिए फर्स्ट मूवी में जिस व्यक्ति की मौत होती है उसका नाम होता है किम। फर्स्ट मूवी में ही किम के भाई की भी मौत हो जाती है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ किम का ही केस दिखाया जाता है कि किम को कैसे पुनर्जन्म पुनर्जन्म में वापस लाया जाए, मतलब उसको दोबारा से पुनर्जीवित मतलब नए जीवन नए जीवन में उसको लाया जाए, लेकिन उसके भाई का नहीं दिखाया जाता। जिसमें फर्स्ट मूवी में जैसे उसकी बाय चांस गलती से कोई इसको मार देता है। अब एक यहां पर थोड़ा सा ट्विस्ट है, वो आप जब इस मूवी को देखेंगे यानी सेकंड मूवी को देखेंगे तो समझ जाएंगे कि क्या ट्विस्ट होने वाला है। तो यहां पर सेकंड मूवी में किम का केस दिखाया जाता है, किम के भाई का केस दिखाया जाता है कि अब इसको कैसे दोबारा से पुनर्जन्म में मतलब मिलता है, ये यहां पर नर्क में नहीं जिएगा। तो ये तीन गार्डियंस अब इसके भाई को बचाते हैं, किम के भाई को बचाते हैं। अब सवाल ये उठता है कि अगर हमने पहली वाली मूवीज के अंदर वो सारी चीजें देख ली, उसको कैसे दिखाया बचाया गया है, कैसे कैसे कोर्ट्स हैं, कैसे कैसे भगवान डिसाइड करते हैं, कैसे कैसी सजा है, ये सारी चीजें अगर हम पहले ही मूवी में देख चुके हैं तो दोबारा उसे दूसरी मूवी में देखने का क्या फायदा। एक्चुअल में सवाल तो बिल्कुल सही है, लेकिन मेकर्स बड़े समझदार हैं, उन्होंने भी वो चीजें नहीं दिखाई हैं। सेकंड मूवी के अंदर ये जो तीन गार्डियंस है इनकी कहानी दिखाई जाती है कि ये जो हैं ये इंसानों को लेकर उनकी आत्मा को फिर से दोबारा से पुनर्जन्म दिलवा रहे हैं, तो इसके पीछे इनकी क्या कहानी है, इनको ये सजा मिली हुई है या फिर इनकी मौत कैसे हुई है।
तो यहां पर इन तीनों गार्डियंस की लाइफ बताई जाती है कि ये मरे कैसे थे, अब ये यहां पर कैसे आ गए, कितने टाइम से ये काम करते आ रहे हैं। तो ये वाली जो चीज देखने को मिलती है ना, तो और ज्यादा इंटरेस्ट क्रिएट होता है इसकी सेकंड मूवी में। यानी इस पूरी दोनों मूवीज में करेक्टर डेवलपमेंट बहुत ज्यादा अच्छा है। फर्स्ट मूवी में, सेकंड मूवी में इमोशनल हम बहुत ज्यादा हो जाते हैं, वास्तव में हो जाते हैं। और एक जो सीन इसके अंदर आते हैं कॉमेडी का सीन है, टेंशन ना लो, मैं आप लोगों को स्पॉइलर नहीं देने वाला हूं। एक जो भगवान होते हैं वो धरती के ऊपर होते हैं, तो यहां पर वो कुछ इन, एक इंसान है और उस इंसान के जो मतलब बुजुर्ग हो चुका है और उसका एक पोता होता है, उसकी सेवा में ही लगे हुए होते हैं वो। तो वहां पर क्या होता है कि वो भगवान पैसे लगा रखे होते हैं उन्होंने शेयर मार्केट में, और शेयर मार्केट में पैसे डूब चुके होते हैं। मतलब ये देखकर काफी हंसी आई कि भगवान भी अपने पैसे शेयर मार्केट में लगा रखे हैं। <laughs> तो वो देखकर काफी अच्छा लगा मुझे, कॉमेडी वाला सीन डाल रखा था, टेंशन ना लो, कुछ एक्स्ट्रा नहीं बताया है। तो काफी अच्छा रहेगा आपका एक्सपीरियंस अगर आप इन दोनों मूवीज को लगातार भी देखते हो तो। बहुत बढ़िया मूवीज मुझे दोनों लगी हैं। वीएफएक्स काफी अच्छे हैं दोनों मूवीज में। देखो फाइटिंग ज्यादा नहीं है लेकिन जितनी भी है काफी अच्छी है। आ, मैं ये कह सकता हूं कि इसके अंदर फाइटिंग के ऊपर इतना फोकस ना करके इमोशनल एंगल, एक स्टोरी डेवलपमेंट, इनके ऊपर ज्यादा फोकस किया गया है और जो वास्तव में इस मूवी से, इन दोनों मूवीज में हमें कनेक्ट करके रखती है। मुझे पर्सनली ये दोनों मूवीज काफी ज्यादा पसंद आई हैं। जैसे इंसान जैसे कर्म करता है, फर्स्ट मूवी तो डेफिनेटली बहुत बढ़िया है, उसमें तो कहीं कहीं पर तो इतना ज्यादा इमोशनल हम हो जाते हैं। आ, मैं शायद वो बताना नहीं चाहूंगा क्योंकि यार देखो वो बताया तो आपका फर्स्ट मूवी वाला भी मतलब एक तरीके का इंटरेस्ट खत्म हो सकता है या फिर आपको स्पॉइलर मिल सकते हैं। अगर उन्होंने नहीं देखी है, वो सीधा ये वाली वीडियो देख रहे हैं तो बहुत बढ़िया मूवी है, दोनों की दोनों बहुत बढ़िया मूवी है। सेकंड मूवी के अंदर और ज्यादा करेक्टर डेवलपमेंट है, हमें नए नए सस्पेंस, नए नए सरप्राइज भी इसके अंदर खुलते हैं जो देखकर काफी ज्यादा अच्छा लगता है। मुझे लगता है कि मैंने काफी ज्यादा तारीफ कर दी है। और हाँ, ये मूवी जो है वो हिंदी डब में या फिर कहीं इंग्लिश डब में भी नहीं है, इसके आपको सबटाइटल देखने को मिलेंगे। मैं सबटाइटल मिलेंगे, एक नजर मेरे नीचे रहती है और एक ऊपर रहती है कि भैया सबटाइटल में तो ऐसे ही करना पड़ता है ना। तो मेरी तरफ से मैं इस मूवी को देना चाहूंगा 8.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो जाकर देखो, बहुत अच्छी मूवीज है, दोनों बहुत अच्छी मूवीज हैं, एक अलग एक्सपीरियंस आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।